News room live sponsored by Chandragupta academy, top floor, Rama Govind palace, Rewa.
नमस्कार, VindhyatImes में आपका स्वागत है। प्रदेश की चार बड़ी खबरों के साथ हाजिर हुए हैं। पहली खबर की बात करते हैं, बड़ी खबर Madhya Pradesh से, जहां पर कल ही Madhya Pradesh सरकार ने यह फैसला लिया कि एक फरवरी से स्कूल खोले जाएंगे। वहीं यह असमंजस बना हुआ था कि क्या बोर्ड परीक्षाएं निर्धारित समय पर होंगी या नहीं, तो इस पर स्कूल शिक्षा मंत्री इंदर सिंह परमार का बड़ा बयान। उन्होंने कहा कि बोर्ड परीक्षाएं निर्धारित समय पर ही होंगी। दसवीं के एग्जाम 18 फरवरी से और 10 मार्च तक होंगे। बारहवीं के एग्जाम 12 फरवरी से बार-, 17 फरवरी से 12 मार्च तक होंगे। पेपर सुबह 10 बजे से दोपहर 1 बजे तक रहेगा और छात्रों को सलाह है कि कम समय बचा है, अच्छी तैयारी करें और परीक्षा पर, मन से परीक्षा दें। कोरोना को देखते हुए पहली बार पेपर फरवरी में शुरू किए गए हैं। एमपी बोर्ड का टाइम टेबल, अ, मंडल की वेबसाइट पर है, अ, एडमिट कार्ड आ चुके हैं, तमाम चीजें, तमाम तैयारियां हो गई हैं। लेकिन क्योंकि स्कूल बंद थे तो एक सवाल उठ रहा था कि क्या आगे तारीख बढ़ाई जा सकती है। कल भी ये कहा गया कि बढ़ सकती है, पर आज, अ, स्कूल शिक्षा मंत्री का ये बयान कि निर्धारित समय में ही होंगी, यानी एमपी बोर्ड 10वीं 12वीं के जो पेपर हैं वो 17 और 18 फरवरी से ही शुरू हो रहे हैं। बढ़ते हैं हमारी दूसरी खबर की ओर। आज बजट पेश हुआ 22-23, इसमें तमाम वर्गों को जो चीजें मिली हैं उस पर चर्चा हो रही है। Madhya Pradesh को जो मिला है उस पर बात करते हैं। केन बेतवा लिंक के लिए काफी कुछ Madhya Pradesh को मिला है। चवालीस हजार करोड़ रुपए खर्च होंगे, जिसमें 1400 करोड़ रुपए केंद्र सरकार ने दे दिए हैं और इसकी घोषणा भाजट, अ, ब-, भाषण के, भाषण के दौरान ही वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने की है। इस प्रोजेक्ट के विस्तार की घोषणा भी की। अब प्रोजेक्ट में 5 और नदियों को जोड़ा जाएगा। साथ ही वित्त मंत्री ने एमपी से जुड़ी एक और घोषणा की। उन्होंने बताया कि इटारसी से विजयवाड़ा तक रेलवे का उत्तर दक्षिण कॉरिडोर बनाया जाएगा, जिसका नाम भाडा कॉरिडोर, अ, प्रोजेक्ट होगा। ये प्रोजेक्ट जून 2022 से शुरू होकर 2030 में पूरा कर लिया जाएगा। केन बेतवा लिंक परियोजना में सबसे ज्यादा फायदा बुंदेलखंड के क्षेत्रों को होगा, जिसमें Madhya Pradesh और उत्तर प्रदेश के कुछ जिले शामिल होंगे। Madhya Pradesh के 9 जिले पन्ना, टीकमगढ़, छतरपुर, सागर, दमोह, दतिया, विदिशा, शिवपुरी और रायसेन आते हैं। वहीं उत्तर प्रदेश के बांदा, महोबा, झांसी और ललितपुर जिले हैं जो इस, अ, केन बेतवा लिंक परियोजना में शामिल होंगे। यूपी एमपी में ये बुंदेलखंड, बुंदेलखंड क्षेत्र यूपी और एमपी में फैला हुआ है। केन बेतवा इंटरलिंक प्रोजेक्ट की मदद से बुंदेलखंड में सिंचाई, पीने के पानी की कमी दूर हो सकेगी। इसके बाद मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आभार जताया था केन बेतवा लिंक प्र-, परियोजना और ये तो जो पूरा बजट तैयार किया गया है Madhya Pradesh को भी ध्यान में रखते हुए। इसके लिए बढ़ते हैं हमारी तीसरी खबर की ओर। कोरोना के केसेस कम हो रहे हैं, लेकिन एक सर्वे किया गया जिस पर यह पता लगा है कि जो बड़े शहर है वहां पर केसेस कम हो रहे हैं, लेकिन जो छोटे शहर हैं, कस्बे हैं, वहां पर केसेस में उछाल आ रहा है। पिछले 24 घंटे में छह हजार दो सौ केस मिले हैं। एक हफ्ते पिछले का आंकड़ा देखें या 22 जनवरी से जब सबसे ज्यादा केसेस मिले थे, उसके बाद अब धीरे-धीरे कर जो मामले हैं वो कम होते जा रहे हैं। 16 दिन में ये सबसे कम मामला 6243 मामला सामने आया है। हालांकि इस बीच मौत भी रिपोर्ट की जा रही है, जो चिंता बढ़ा रही है। मौत हो रही है अभी भी कोविड से। एक दिन में छह संक्रमितों की मौत हुई है। बड़े शहर में केस तो घट रहे हैं, लेकिन जो छोटे कस्बे हैं, छोटे जिले हैं, वहां पर संख्या में उछाल आ रहा है, जो चिंताजनक बात है। बड़े केस, बड़े शहरों में भले ही केस कम हो जाएं, लेकिन अगर छोटे शहरों में केस बढ़ रहे हैं तो ये कहीं ना कहीं अभी खतरा बरकरार है और इसके लिए सावधानी बहुत ज़रूरी है। तमाम प्रशासनिक अधिकारी बार-बार अपील कर रहे हैं मास्क लगाने की, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने की, वैक्सीनेशन करवाने की, इन तमाम नियमों का पालन करें ताकि जो केसेस जहां बढ़ रहे हैं वहां पर भी कमी आए। और बड़े शहरों में धीरे-धीरे कर देखा जा रहा है, जो आंकड़े पिछले दिनों पर के हैं तो कमी देखी जा रही है, लेकिन अगर लापरवाही बरती गई तो इन केसेस में फिर से उछाल आ भी सकता है। बढ़ते हमारी चौथी और आखिरी और बड़ी खबर की ओर। Madhya Pradesh के चार कलेक्टरों का तबादला कर दिया गया है, जिसमें जबलपुर, रीवा, अलीराजपुर और हरदा के कलेक्टर शामिल हैं। रीवा कलेक्टर इलैया राजा टी, जबलपुर आ, आ, उनको जबलपुर भेजा गया है। अलीराजपुर से मनोज पुष्प को रीवा कलेक्टर बनाया गया है। रीवा के नए कलेक्टर मनोज पुष्प होंगे। ऋषि गर्ग को हरदा का, जबकि राघवेंद्र सिंह तोमर को अलीराजपुर का कलेक्टर बनाया गया है। इसका आदेश जारी हो गया है। रीवा कलेक्टर इलैया राजा टी का तबादला हो गया है, अब वो जबलपुर के कलेक्टर हैं और रीवा के नए कलेक्टर मनु मनोज पुष्प को नियुक्त किया गया है। अलीराजपुर से थे वो और अब वो रीवा कलेक्टर की कमान संभालेंगे। तो आज की चार बड़ी खबरें, तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Vindhya Times. बहुत बहुत धन्यवाद।
News room live, sponsored by Chandragupta Academy, top floor, Rama Govind Palace, Rewa.